नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग टेकिंग शोशल चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी शैटिंग बताने जा रहा हूँ ऐसे ट्रिक्स और टेक्निक बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपने स्मार्टफॉन में जितनी भी चीजे हैं और क्या क्या चीजे इसमें होंगी ये सारी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ देखी मेरा वीडियो सुरू से लिके लास तक और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिए और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है वहाँ पर क्लिक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन दबा दीजे चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है मैं बता दूँ यह जो फॉन है रेड्मी नोट 7S है लेकिन मैक्सिमम सभी में इस तरह की सेटिंग है रेड्मी के जितने भी स्मार्टफॉन है नोट सीरिस के सभी में यह उप्शन उपलब्द है बस आपको धोनने की जुरूत है तो यहां पर सबसे पहले चलेंगे दोस्तो सेटिंग में सेटिंग में जा रहा है फॉन का अबाउट ऑप्शन आ गया दोस्तो सेटिंग में सबसे पहले आपका फॉन अबाउट ऑप्शन आ गया तो about पे click करना है और click करने के बाद all specs पे click करेंगे यह देखिए यह मैंने click कर दिया यहाँ पर आपको कहीng करनाल वर्जन दिख़ा होगा यह देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है kernel वर्जन तो इस पे आपको 5 वर click करना है 1, 2, 3, 4, 5 यह पाँच बार क्लिक करने के बाद आपके सामने ये option आ गया यही था जिसके बारे में बात करना था यहां से आप यह सब टेस्टिंग कर सकते हैं अपना SIM टेस्ट कर सकते हैं SD Card की आपका जितनी भी की है वो काम कर रही है नहीं कर रहीं यह सारी चीज़ आप देख सकते हैं लिए चार्जिंग टेस्ट कर सकते हैं तो यह टेस्ट कैसे करना है मैं एक एकर करके आपको बताऊँगा लेकिन मैं इसमें से कुछ ही बताऊँगा बाकी आप इसको कर लिजिए क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो दोस्तों सबसे पहले उपर से स्टार्ट करते यहां पर स्टार्ट करते हैं तो यहां पर सिम टेस्ट में किलिक करते हैं तो यहां पर यहां पर यह देखिए यह ओया है टेस्ट, SIM1, NOT, INSERT, SIM2, INSERTED, तो यहाँ पर मतलब मेरा जो एक SIM है, एक की SIM लगी हुई है, यानि खाली है, SIM1 वाली स्लोट खाली है, दोस्तों आपको पता ही है कि Redmi Note 7 में या तो आप दो SIM लगा सकते हैं, या एक SD कार्ड और एक SIM लगा सकते हैं, तो मैंने एक SD कार्ड लगा और एक SIM लगा रखा है, तो यहाँ पर यह टेस्ट फेल हो गया, इसके बाद चलते हैं, SD कार्ड में, SD कार्ड में टेस्ट पास हो चुका है, आप खुद देख लिजे, क्योंकि SD कार्ड डिटेक्ट कर रहा है, और यहाँ पर उसके अंदर कितना एविलेवल स्पेस है, यह स इसको टेस्ट करना है, यह काम कर रही है, नहीं कर रही है, तो देखे के काम कर रही है, सही है, अभी सही है, अगर सही नहीं रहेगी, तो इस पर रैड कलर का निसान बन जाएगा, अब अगला टेस्ट आपका मोटर का हो गया, यानि आपके फॉन में जो वाइबरेशन वाल रुक रुक के vibration करती है, तो यहाँ पर मैं जैसे ही इसको दबाऊंगा, तो यह continue vibration हो रहा है, ठीक है, जो की मेरे हाथ में मुझे खुद मैसूस हो रहा है, यह no vibration वाला, यह internal vibration, तो यह green color है, इसका मतलब test pass हो चुका है, और यह सारी चीज़े हो गई है, अब यहाँ पे touch panel, self test क करके देख लेते हैं, यह test हो रहा है, test pass हो चुका है, अब यहाँ पे आपकी touch में कहां दिक्कत है, वो आप देख सकते हैं, अगर कहीं बे color खराब है, तो यहाँ से आपको सारी चीज़े मिल जाएंगे, आप किसी भी इससे में touch करेंगे, तो आपको देखने को मिल जाएग यह देखिए, यह blue का मतलब है, कि आपका जो touch है, वो पूरी तरह से काम कर रहा है, तो यह काफी कमाल की setting है, इस चीज़ को तो मैं दिखा दे रहा हूँ, कि डिस्पले में ही काफी दिक्कते आ जाती है, क्योंकि फॉन जब गिरता है तो, अब मैं इसको सारा दिखा दे रह हूँ, देख रहा हूँ, इसका कौन सा पार्ट रह जाता है, तो यहाँ पर यह touch बिल्कुल ठीक है, जो इसका test है, वो सही रहा, तो यह भी touch panel, यह दिखिए, touch, self test, यह भी pass हो गया, तो इस तरह से आप काफी सारे test कर सकते हैं, और वीडियो को मैं बिल्कुल लंबा नहीं क चूंगा, बैटरी test कर देता हूँ, तो यहाँ पर बैटरी test है, 76% charge है, temperature 41 है, बैटरी ID है, तो यहाँ पर यह भी pass हो गया, एक मैं और test कर रहा हूँ, camera का, यहाँ पर मैं यह, जो back camera है, उसका test कर देता हूँ, back camera का देख लो, जूम, ओके, तो यह सारा, आप देख लो, यह test भी pass हो गया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि camera का, front camera का, back camera का test पास हो चुका है, तो यहाँ पर यह सारे test पास चुके हैं, बाकी आप खुद भी कर सकते हैं, काफी time लगेगा, तो कभी भी, अगर आपको, mystery के पास जान है, तो आप खुद से भी अपने phone को check कर सकते हैं, देख सकते हैं, दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है, तो like, share, जरूर करें, और हमारी channel को subscribe कर लें, थैंकी दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में